दोस्तों, मैं ऋतिक राय स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel form fill up की नॉलेज में। दोस्तों, आज मैं बताऊंगा आपको, आज 23 नवंबर है। 23 नवंबर से ITBP tradesman में फॉर्म फिल स्टार्ट हो चुके हैं। तो मैं आईटीबीपी का अपने मोबाइल फ़ोन से फॉर्म आपको भर के दिखाऊंगा कि आप आप भी अपने मोबाइल फ़ोन से आईटीबीपी का फॉर्म कैसे भर सकते हैं। तो दोस्तों, इसके लिए आप लोग अपना गूगल ओपन कीजिएगा और उस पर आईटीबीपी रिक्रूटमेंट सर्च करना है। जैसे ही आप आईटीबीपी रिक्रूटमेंट सर्च करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा I T B P recruitment dot I T B P police dot N I C dot in, इसको आप क्लिक करिएगा। अब जैसे ही आप इसको क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे आ जाएगा, देखिए, राष्ट्र की सेवा में शामिल होने के लिए आईटीबीपी से जुड़े। अब इस थ्री डॉट पे आपको क्लिक करना है। थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे देखिए न्यू यूजर रजिस्ट्रेशन और लॉगिन दो ऑप्शन दिख रहा है। तो आप अगर मतलब telecommunication constable, telecommunication head constable या आईटीबीपी ये एनिमल जो आया था या आईटीबीपी हेड कांस्टेबल किसी में फॉर्म भरे हैं तो आपको लॉगिन पे क्लिक करना है। अगर कभी नहीं अप्लाई किए हैं, पहली बार अप्लाई कर रहे हैं, तो आपको न्यू यूजर रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना है। अब जैसे ही आप न्यू यूजर रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा अप्लीकेंट साइन अप। यहाँ पे आपको अपना फर्स्ट नेम डालना है, फिर मिडिल नेम डालना है, फिर लास्ट नेम डालना है। जैसे आपका नाम अगर, जिससे मेरा नाम ऋतिक कुमार झा है तो हम फर्स्ट नेम में ऋतिक डालेंगे, मिडिल नेम में कुमार डालेंगे, लास्ट नेम में झा है। अगर मेरा नाम केवल ऋतिक कुमार रहता तो मुझे क्या यहाँ पे फर्स्ट नेम में ऋतिक और लास्ट नेम में झा डालना चाहे राज जो भी है। फिर यहाँ पे अपना ईमेल आईडी डालेंगे, फिर कंफर्म ईमेल आईडी डालेंगे, फिर आप जो पासवर्ड बना रहे हैं उस पासवर्ड को डालेंगे। पासवर्ड जो है वो आठ अक्षर का होना चाहिए, जिसमें कैपिटल अक्षर, स्मॉल अक्षर और स्पेशल कैरेक्टर और गिनती की संख्या ये सभी होना चाहिए। फिर यहाँ पे कंफर्म पासवर्ड डालेंगे, फिर यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ डालेंगे, फिर आपको सिक्योरिटी क्वेश्चन डालना है। सिक्योरिटी क्वेश्चन में आप देखिए यहाँ पे जो भी आप ईच your favourite movie, जो भी आप आए which favourite subject, जो भी जो भी आपको सिलेक्ट करना है वो सिलेक्ट करके उसका यहाँ पे आंसर डालिए। फिर यहाँ पे जो कैप्चा दिखाई दे रहा है इस कैप्चा को फिल कीजिए और कैप्चा को फिल करने के बाद यहाँ पे आपको सबमिट बटन पे क्लिक करना है। वहाँ पे आप आईटीबीपी की वेबसाइट पे सभी बेसिक डिटेल्स को फिल करके सबमिट पे क्लिक करेंगे। सबमिट पे क्लिक करने के बाद आपको अपना जो रजिस्टर्ड ईमेल आईडी आप दिए हैं उस ईमेल आईडी को खोलना है और ईमेल आईडी के खोलने के बाद यहाँ पे देखिए रजिस्ट्रेशन मेल आया होगा। यहाँ पे don't reply I T B P dot G O V dot in, hi Hrithik, ये मेरा नाम लिखा हुआ है, you have successfully registered, please click your active your account. तो आपको यहाँ पे जो लिंक आया हुआ है एक्टिव your account, इस पे आपको क्लिक करना है। अब जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख वो आपका बोल देगा your account is activated successfully, kindly log in. आपको यहाँ पे लॉग इन का ऑप्शन आ जाएगा। तो जो आप रजिस्टर ईमेल आईडी डाले हैं वो आपका यूजर ईमेल हो गया। फिर जो आप पासवर्ड बनाए हैं उस पासवर्ड को यहाँ पे फिल करेंगे और फिल करने के बाद क्या है ना कि आपको फिल करने के बाद यहाँ पे जो कैप्चा दिखाई दे रहा है इस कैप्चा को फिल करना है। फिर आपको लॉगिन वाले बटन पे क्लिक करना है। अब जैसे ही आप कैप्चा फिल करके यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक करेंगे, लॉगिन पे क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा फेस खुल के आएगा जिस पे होम लिखा होगा। यहाँ पे थ्री डॉट होंगे जिसमें आपका डेस्कटॉप खुल जाएगा। फिर आपको यहाँ पे प्रोफाइल डिटेल्स पे क्लिक करना है। प्रोफाइल डिटेल्स पे क्लिक करने के बाद आपने जो फर्स्ट नेम फिल किया था वो नाम दिखा देगा, लास्ट नेम फिल किए थे वो नाम दिखा देगा, ईमेल और मोबाइल नंबर दिखा देगा मदर्स नेम आपको यहाँ पे आप फिल करना है। फिर आपने डेट ऑफ बर्थ फिल किया था वो ऐसा ही रहेगा। यहाँ पे कंट्री में आपको यहाँ पे इंडिया सेलेक्ट कर लेना है। फिर यहाँ पे देखिए आपको अपना परमानेंट एड्रेस डालना है, जो आपका एड्रेस है, डिस्ट्रिक्ट और स्टेट और पिन कोड सभी सही सही डालना है। फिर आपसे पूछेगा क्रॉस्पॉन्डेंस एड्रेस सेम है परमानेंट एड्रेस के, तो यहाँ पे टिक कर दीजिए। अगर सेम है तो, नहीं है तो यहाँ पे अलग अलग फिल कर दीजिए। फिर आप स्क्रॉल करके आएंगे तो यहाँ पे देखिए अदर डिटेल्स में आपसे रिलीजन पूछेगा, आप हिंदू हैं, मुस्लिम हैं, जो भी हैं, तो हम यहाँ पे हिंदू सेलेक्ट कर लेते हैं। फिर यहाँ पे नेशनलिटी में आपको फिर यहाँ पे इंडियन सेलेक्ट करना है। फिर आपसे ये देखिए यहाँ पे एजुकेशन डिटेल्स में आपसे पूछेगा कि आप टेंथ क्लास जो है वो किस बोर्ड से किए थे, वो बोर्ड का नाम लिखिए, कितना परसेंट नंबर था वो लिखिए। फिर यहाँ पे क्वालिफिकेशन डिटेल्स में पूछेगा, यहाँ पे देखिए आप मतलब जो अगला क्वालिफिकेशन है वो क्या किए थे, बैचलर ऑफ आर्ट्स जो भी है यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन, तो हम क्या है ना ट्वेल्थ विथ पीसीएम से किए थे, तो यहाँ पे twelfth with PCM select कर लेंगे। हम बीएससीबी पटना यानी कि Bihar school examination board Patna से किए थे पचपन परसेंट नंबर के साथ, तो यहाँ पे कर देंगे। फिर यहाँ पे जेंडर में पूछेगा मेल है फीमेल है, वो सेलेक्ट कर लीजिएगा। फिर यहाँ पे पूछेगा मैरिटल स्टेटस में आप मैरिड हैं, अनमैरिड हैं, विडो हैं, डिवोर्स हैं, तो हम अनमैरिड हैं उसको टिक कर लेंगे। फिर यहाँ पे कैटेगरी में पूछेगा आप U R, S C, S T, O B C, economical भी कर सकते हैं, यानी कि ई डब्ल्यू एस हैं तो हम ई डब्ल्यू एस हैं, इसको टिक कर लेते हैं। फिर यहाँ पे सर्विस एक सर्विस मैन में आपसे पूछेगा पूछेगा कि आप सिविलियन सेंट्रल गवर्नमेंट सर्वेंट हैं या एक सर्विस मैन हैं या ITBP एम्प्लॉय हैं, एल डी ई या private P S U unemployed ITBP employed हैं, तो यहाँ पे उसको सेलेक्ट कर लीजिए आप, जिसमें से जो है यहाँ पे R I O T star mark है, इसमें आप देखिए have you been domiciled the state of Jammu and Kashmir during the period from first January उन्नीस सौ अस्सी से एक दिसंबर उन्नीस सौ नवासी तक रहे हैं, या are you dependent of victim killed the in the, ये सब आपको पढ़ लेना है। आप जिसमें से ये भी जो भी बिलोंग करते हैं, अगर कुछ भी नहीं इसमें से नहीं बिलोंग करते हैं नीचे वाले में, तो यहाँ पे not affected by any of the, ये इसको आप टिक कर देना है। टिक करने के बाद यहाँ पे आपको सबमिट वाले बटन पे क्लिक करना है। जब आप प्रोफाइल सेटअप कर लेंगे तो आपके सामने ऐसा आएगा, दसवां महीना 2022 में असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर का फॉर्म भरा रहा है और तेरह, तेरहवां मतलब देखिए तेरह दो हज़ार बाईस से कांस्टेबल ट्रेड्समैन का, ये तेरह दो हज़ार बाईस से कांस्टेबल ट्रेड्समैन का फॉर्म भरा जा रहा है। तो इस पर आपको कांस्टेबल ट्रेड्समैन में यहाँ लीव दिख रहा है, इस लीव को आपको क्लिक करना है। अब जैसे ही आप लीव पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए हम केवल और केवल टेंथ और ट्वेल्थ का डिटेल्स फिल किए हैं। तो यहाँ पे देखिए क्या बोल रहा है कि आप यहाँ पे देखिए बार्बर में अप्लाई कर सकते हैं, वाशरमैन में अप्लाई कर सकते हैं, सफाई कर्मचारी में अप्लाई कर सकते हैं, कॉबलर में और गार्डनर में और टेलर में अप्लाई जो है वो नहीं कर सकते हैं। इसमें ना आईटीआई मांगा गया है, तो हम बार बार में अप्लाई करेंगे, नहीं तो हम वाशरमैन में और सफाई कर्मचारी, तो हम सफाई कर्मचारी में अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पे अप्लाई आर एस क्लिक करेंगे। अब जैसे ही हम इसको क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए पूछेगा I don't agree, I agree, तो हम इसको I agree पे क्लिक करेंगे। I agree पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे हम नेक्स्ट करेंगे। अब जैसे ही हम नेक्स्ट करेंगे तो हम जितना डिटेल्स फिल किए थे, जिसमें फोटो सिग्नेचर भी है, प्रोफाइल डिटेल्स में, ये सब आपको यहाँ पे दिखा देगा। आपको यहाँ पे इसको नेक्स्ट कर रहा है और नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे देखिए सौ रुपये का पेमेंट करना है, क्योंकि जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट को एक सौ रुपये का पेमेंट करना है। तो यहाँ पे फिर प्रीवियस का ऑप्शन है, I don't agree और I agree का, तो हम I agree click करेंगे और सबमिट पे क्लिक करेंगे। अब जैसे ही हम तो आपको यहाँ पे देखिए आप एस बी आई बैंकिंग से पे कर सकते हैं, जिसमें ग्यारह रुपया अस्सी पैसा का चार्ज है। अदर बैंक नेट बैंकिंग से सत्रह रुपया सात सत्तर पैसा का चार्ज है। स्टेट बैंक डेबिट कार्ड से जीरो रुपया, अदर बैंक डेबिट कार्ड से जीरो रुपया, क्रेडिट कार्ड से बारह रुपया अंठानवे पैसा, यूपीआई से जीरो रुपया चार्ज है, एसबीआई ब्रांच से उनसठ रुपया चार्ज है। ये आपको जिस भी माध्यम से पे करना है वो माध्यम आप यहाँ पे सिलेक्ट कर लीजिएगा और पेमेंट कर लीजिएगा। जब
तो फिर आपको सौ रुपये का जो पेमेंट करना है वो सक्सेसफुली जब आप पेमेंट कर लेंगे तो पेमेंट करने के बाद यहाँ पे देखिए आपका रजिस्ट्रेशन नंबर आ जाएगा और डाउनलोड एप्लीकेशन का ऑप्शन आएगा। आप जैसे ही इस डाउनलोड एप्लीकेशन पे क्लिक करेंगे तो आपका जो ना एप्लीकेशन जो है वो प्रिंट हो जाएगा। तो दोस्तों आपको पता चल गया कि ITBP tradesman का फॉर्म हम कैसे भरें। अगर मेरी दी हुई जानकारी आपको पसंद आती है तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए। ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आज के लिए बस इतना ही, मैं आपसे विदा लेना चाहूँगा। तब तक आप लोग देखते रहिए मेरा यूट्यूब चैनल form fill up की knowledge.